बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की ये स्पेशल वीडियो class 12th का आपका जो hindi इलेक्टिव का सब्जेक्ट है बच्चों, यानी कि hindi ऐच्छिक का, इसके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। क्योंकि जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि कल यानी कि 15 अक्टूबर 2024 को आपका hindi का जो mid term का एग्जाम है बच्चों, ये होने वाला है, ठीक है। तो आपके कल के पेपर के लिए बेहतर से बेहतर आपकी तैयारी के लिए हम लोग अपना एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सैंपल क्वेश्चन पेपर है विद सॉल्यूशन के साथ इसी को डिस्कस कर रहे थे। तो ये वीडियो जो है हमारे इसी sample paper नंबर सेकंड के part-2 की वीडियो रहने वाली है, ठीक है। पार्ट वन में आपको आधा पेपर मैं समझा चुका हूं, part-2 में जो हमारा पेपर बच गया था उसको आपको मैं सॉल्व करके समझाने वाला हूं। और ये part-2 बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि part-2 के अंदर हम लोग खंड गा को समझेंगे, जो कि आपका टोटल जो है ना कितने मार्क्स का रहता है, 40 मार्क्स का, आपकी अंतरा भाग दो और अंतराल भाग दो के पाठ्य पुस्तक से संबंधित, ठीक है। तो इस पेपर में, इस सैंपल क्वेश्चन पेपर में, इस वीडियो में हम जो भी क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, सिलेक्टेड हैं, रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, जिसके आपके कल के पेपर में आने की बहुत ज्यादा संभावना है। इसलिए रिक्वेस्ट है बच्चों कि वीडियो को एंड तक देखना अगर आपको अपनी प्रिपरेशन, तैयारी, रिवीजन अच्छे से करना है, ठीक है। तो आओ बच्चों शुरू करते हैं बिना देरी करते हुए। एक बार पेपर के पैटर्न को दोबारा और अच्छे से समझ लो, जिसे पता है वो दो मिनट का स्किप कर दो वीडियो को, ठीक है। पेपर तीन घंटे का आएगा और ये अस्सी नंबर का आएगा। पेपर में आपके तीन खंड होने वाले हैं और तेरह प्रश्न होंगे। खंड आपका जो का रहेगा बच्चों, इसमें अपठित बोध पर आधारित दो प्रश्न पूछे जाएंगे और ये रहेगा आपका अट्ठारह मार्क्स का, ठीक है। फिर खंड नंबर खा रहेगा, इसमें जो आपकी थर्ड बुक है अभिव्यक्ति और माध्यम वाली, इससे संबंधित चार प्रश्न पूछे जाएंगे और ये रहेगा बाईस नंबर का, ठीक है। तो आपका खंड का और खा, इसे मैं पहले ही समझा चुका हूं पार्ट वन की वीडियो में, ठीक है। लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन में जाके देख लेना। अब ध्यान से सुनो, ये हमारे खंड गा वाली वीडियो है जिसमें अंतरा भाग दो, अंतराल भाग दो से संबंधित सात प्रश्न पूछे जाएंगे और ये आपका फोर्टी मार्क्स का रहने वाला है, ठीक है। तो तैयार हो बच्चों आज के इंपॉर्टेंट वीडियो को शुरुआत करने के लिए? Are you guys ready? तो चलिए शुरू करते हैं। देखो एक बार खंड खा के आप कुछ क्वेश्चंस को देख लो यहाँ से, ठीक है, अगर आपको रिवाइज करना है तो। वैसे तो मैं आपको पहले भी करवा चुका हूँ, पिछली वीडियो में अच्छे से करवा रखा है मैंने आपको, जिसे कई हजार बच्चे पहले ही देख चुके हैं, ठीक है। चलो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो का हमारा जो खंड है, ठीक है, खंड नंबर गा, पाठ्य पुस्तकों अंतरा और अंतराल के आधार पे, ठीक है। अब इसमें देखो मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं। आपका क्वेश्चन नंबर सेवन ये पांच मार्क्स का रहेगा एमसीक्यू वाला।
क्वेश्चन नंबर एट, इसमें दो नंबर के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ ये रहेगा आपका सिक्स मार्क्स का और ये होगी आपकी सह प्रसंग व्याख्या, ठीक है। तो ये तीनों क्वेश्चन जो हैं ये रहेंगे आपके कविता अंश से, यानी कि आपकी जो पोएम्स होती हैं उससे रहेंगे। और सेम इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ ये रहेंगे आपके चैप्टर्स से, जो अंतरा भाग दो है। फिर जो आपका तेरहवां क्वेश्चन बचेगा ना, ये रहेगा आपकी अंतराल वाली किताब से दस नंबर का, अकेला एक क्वेश्चन दस नंबर का, ठीक है। तो एक एक करके हम सबको समझेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है कि निम्नलिखित पठित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्नों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विकल्पों का चयन कीजिए, और ये पांच नंबर का है, ठीक है। तो आओ बच्चों समझते अच्छे तरीके से। तो ये पोयम आपकी सबसे पहली पोयम है जयशंकर प्रसाद जी की। क्या कहा गया है? अरुण यह मधुमेह देश हमारा, जहां पहुंच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। सरस ताम्रस गर्भ विवाह पर नाच रही तरशिखा मनोहर, छिटका जीवन हरियाली पर मंगल कुमकुम सारा। लघु सुरधिन से पंख पसारे, शीतल मलय समीर सहारे, समीर सहारे, उड़ते खग जिस ओर मुँह किए, समझ नीड़ नीड़ निज प्यारा। बरसाती आंखों के बादल बनते जहां भरे करुणा जल, लहरें टकराती अनंत की पाकर जहां किनारा। तो यहाँ पे भारत देश की जो आ, क्या बोलते हैं विशेषताएं हैं उसको बताया गया जयशंकर प्रसाद जी ने। आप क्वेश्चन देखते हैं। बेसिकली ये जो है आपके उससे लिया गया है, क्या नाम है, कार्नेलिया के गीत, ठीक है। अब क्वेश्चन पहला ये है कि प्रस्तुत काव्यांश किस नाटक से लिया गया है? तो बच्चों कार्नेलिया का जो गीत है वो किस नाटक से लिया गया है बच्चों? चंद्रगुप्त। किससे लिया गया है? चंद्रगुप्त। और जो देवसेना का गीत है, ठीक है, जो देवसेना का गीत है ये लिया गया है स्कंदगुप्त नाटक से, ठीक है। कार्नेलिया का गीत चंद्रगुप्त और देवसेना का गीत स्कंदगुप्त। सेकंड, कविता में भारत के बारे में कौन सा कथन सही नहीं कहा गया है? तो कविता में सबसे पहले देखो कहा गया है कि भारत की प्यारी भूमि हरी भरी है, भारत के लोगों का स्वभाव करुणामयी है, देश विदेश के लोग भारत के प्रति आकर्षित होते हैं, लेकिन भारत में राजाओं के बीच युद्ध होते रहते हैं, ऐसा कुछ भी पंक्तियों में नहीं कहा गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, बरसाती आंखों के बादल से क्या विशेष अर्थ, अर्थ जो वो व्यंजित होता है? बरसाती आंखों के बादल, इसका मतलब हो गया कि जो भारत के लोग हैं इनके अंदर संवेदनशील और करुणामयी की भावना, ये लोग दूसरों की जो कठिनाइयां होती हैं, जो परेशानियों से अपनी परेशानियां समझ के उसका सामना करते हैं, ठीक है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ में पूछा गया है, प्रसाद जी ने भारत की किन विशेषताओं को संकेत किया? तो दो नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा कि कार्नेलिया के गीत में भारत की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो पहली विशेषता है कि भारत का प्राकृतिक सौंदर्य बहुत ही अद्भुत और अद्वितीय है। यहां पर किसी अपरिचित व्यक्ति को भी घर में प्रेम पूर्वक सम्मान दिया जाता है। भारत की संस्कृति महान संस्कृतियों में से एक है। भारत में सबसे पहले सूर्य उदय होता है और ये अपनी लालिमा से पेड़ों को और धरती को रंग देता है। ठीक है, तो ऐसी कुछ विशेषता है, यानी कि घा वाला आपका सही हो जाएगा। अब एक लाइन है लघु सुरधिन, ये वर्ड है बेसिकली, लघु सुरधिन से पंख पसारे, इसमें कौन सा अलंकार है बच्चों? तो यहाँ पे तुलना की जा रही है और तुलना में होता है उपमा अलंकार। क्या होता है? उपमा अलंकार। ठीक है, तो आपका गा वाला राइट है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर जो सेवन था बच्चों, आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। बहुत अच्छा प्रश्न है बच्चों। एट में यह कहा गया है कि काव्य खंड पर आधारित निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो के आंसर आपको चालीस शब्दों में देने हैं, दो दो नंबर के हैं। ठीक है, वैसे तो तीन प्रश्न बोला गया है, लेकिन मैं आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे और एक्स्ट्रा समझाऊंगा ताकि आपकी और अच्छी तैयारी हो। ठीक है, तो चलो देखते हैं क्या करना है। पहला क्वेश्चन कहा गया है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के काव्य सरोज स्मृति जो है इसकी मूल संवेदना लिखो। देखो बच्चों, मूल संवेदना आ जाए, ठीक है, या फिर प्रतिपाद्य आ जाए, इसमें सिर्फ एक ही चीज लिखनी है कि कविता का सारांश क्या है। ठीक है, ओके, तो चलिए अब इसके आंसर को समझते हैं। तो देखिए क्या कहा गया है, सरोज स्मृति का प्रतिपाद्य या फिर मूल संवेदना। दरअसल सरोज स्मृति कविता hindi काव्य साहित्य का पहला शोक गीत है। यह कविता कैसी है? ये एक शोक गीत कविता है। ठीक है, यह कविता कवि की पुत्री जो सरोज है, दिवंगता पुत्री, इसके वियोग से जनित दुख पर केंद्र है। दरअसल होता यह है कि जो कवि की पुत्री है निराला जी की, इसकी असामयिक मृत्यु हो जाती है, तो इसकी मृत्यु ने कवि को अंदर तक झकझोर के रख दिया है, अंदर तक तोड़ के रख दिया है, तो उसी से जनित दुख पर केंद्रित है ये कविता, ये शोक गीत। अब इस समय इस कविता में जो निराला जी हैं उन्हें पुत्री के विवाह का जो समय है ये याद आ रहा है। पुत्री का विवाह हर तरीके से नए ढंग का था। कैसे? कवि ने इस विवाह में माता पिता दोनों का कर्तव्य निभाया, क्योंकि माता तो थी नहीं सरोज की। विवाह के समय पुत्री के चेहरे पर स्वाभाविक लज्जा थी, जो कि हर एक हर एक लड़की पे होती है। कवि की अपने पुत्र की वधू रूप में देखकर अपनी स्वर्गीय पत्नी की याद आती है और पुत्री का विवाह हो गया। यानी कि जो पुत्री जो है उसकी जब विवाह के टाइम पे सजती है तो उसे सजा हुआ देखकर, उसकी सुंदरता को देखकर उसे अपनी पत्नी की याद आ जाती है। विवाह में ना तो मांगलिक गीत गाए गए थे, ना ही तो किसी परिजन को बुलाया गया था, मतलब शांति और बिना किसी ज़्यादा शोर गुल्ले के, हलगुल्ले के आसानी से इसका विवाह हुआ था। ठीक है, तो यह सरोज स्मृति का प्रतिपाद्य या फिर मूल संवेदना। ओके, चलिए अब इसी के सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। यह दीप अकेला कविता में जो कवि हैं इन्होंने दीपक को स्नेह भरा, गर्व भरा और मदमाता क्यों कहा है? तो आओ बच्चों समझते हैं कि जो दीपक है, जो दिया है, वो स्नेह से भरा हुआ है, यानी कि प्रेम से और गर्व से और मदमाता हुआ है, मस्ती करता है, ऐसा क्यों कहा गया है? तो आओ बच्चों समझते हैं। देखो, कविता में दीपक को स्नेह भरा, गर्व भरा तथा अहंकार से युक्त कहा गया है, यानी कि कविता में दीपक को स्नेह भरा कहा गया है, गर्व भरा कहा है और अहंकार से युक्त कहा गया है। कैसे? दीपक जो है वो तेल के कारण जलता है और प्रकाश देता है, ठीक उसी प्रकार से मनुष्य भी स्नेह के कारण जीवित है। अगर मनुष्य के अंदर प्रेम की भावना नहीं होगी तो उसका जीना ना जीना एक ही जैसा है। ठीक है, तो पहला हो गया कि दीपक स्नेह से भरा हुआ है। अब दूसरा है गर्व। तो दीपक संसार को प्रकाशित करता है, उसकी लौ झुकती नहीं है, ये उसके गर्व का सूचक है। ठीक इसी प्रकार से मनुष्य में भी अपने कार्यों के कारण गर्व विद्यमान होता है, वो कहीं नहीं झुकता। अगर आपने कोई गलती नहीं की है तो आप हमेशा अपने आप में एक सेल्फ कॉन्फिडेंस पाओगे। ठीक है, ये चीज होती है। तो ये हो गया गर्व भरा। अब अहंकार से युक्ति, जलते हुए दीपक की लौ इधर उधर हिलती है, कवि ने इसे ही मदमाती कहा है और मनुष्य भी मस्ती करते हुए इधर उधर मदमाता रहता है। यही कारण है कि कवि ने दीपक को स्नेह भरा, गर्व भरा और मदमाता कहा है। ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन हो गया। अब तीसरे वाले को डिस्कस करते हैं बच्चों। कार्नेलिया के गीत कविता में जयशंकर प्रसाद जी ने भारत की किन किन विशेषताओं को संकेत किया है? तो अभी अभी मैंने आपको बोला था ना ये क्वेश्चन आएगा, आप देख लो आ गया। तो प्रसाद जी ने भारत की निम्नलिखित विशेषताओं को संकेत किया। पहली विशेषता है कि भारत पर सूर्य की किरणें सबसे पहले पहुंचती हैं। भारत का जो प्राकृतिक सौंदर्य है वो बहुत ही अद्भुत है, अद्वितीय है। यहाँ पर किसी भी अपरिचित व्यक्ति को अपने घर में प्रेमपूर्वक सम्मान दिया जाता है। जैसे आपने वो गाना सुना होगा कि मेरे देश में मेहमानों को भगवान कहा जाता है, जो कहीं से भी आता है वो यहीं का हो जाता है। ठीक है, तो किसी भी अपरिचित व्यक्ति को घर में प्रेमपूर्वक सम्मान दिया जाता है। नित्य वसंत से सुशोभित, लालिमा से युक्त इस देश में क्षितिज को भी एक सहारा मिलता है। अगर पूरे पृथ्वी की धरती कहीं पे ज्यादा सुंदर है, कहीं पे उसे सहारा मिलता है, तो वो है भारत में। भारत के लोगों में दया है, करुणा है, सहानुभूति की भावनाएं हैं। भारत की संस्कृति महान संस्कृतियों में से एक है।
ठीक है, तो प्रसाद जी ने इन निम्नलिखित विशेषताओं की ओर संकेत किया था। ओके, चलो अब इसका आखिरी क्वेश्चन देखते हैं बच्चों कि गीतावली के पद जननी निरखती बान धुनैया, इसके आधार पे राम के वन गमन के पश्चात माता कौशल्या की मनस्थिति का वर्णन बताओ। यानी कि तुलसीदास का जो पद है एक जननी निरखती बान धुनैया, इसके आधार पे राम जी जब वन चले जाते हैं तो माता कौशल्या की मन की स्थिति क्या होती है ये आपको बतानी है। तो आओ बच्चों बताते हैं अच्छे तरीके से। देखो, राम के वन गमन के पश्चात उनके राम जी के पिता राजा दशरथ की मृत्यु हो जाती है। अब ऐसे में उनकी सभी माताएं, खास करके माता कौशल्या, बहुत ही ज़्यादा व्यथित, चिंतित, दुखी रहने लगी। वे घर में जहां कहीं भी राम के बचपन की उन्हें कोई वस्तु दिखाई देती तो उन्हें राम की याद सताने लगती है। अब कहा गया है जननी निरखती बान धुनैया, तो इसका मतलब यह है कि माता कौशल्या राम जी के बचपन के दिनों में खेलने वाले धनुष बाण को उठा लेती हैं और बार बार राम को याद करते हुए उन्हें अपने हृदय और नेत्रों से लगाती हैं। इसी प्रकार बालक राम के नन्हे नन्हे पैरों की सुंदर जूतियां देखकर उनका हृदय उमड़ पड़ता है और उन जूतियों को भी वो अपने हृदय और नेत्रों से लगाती हैं। ठीक है, और वो बस यही चाहती हैं कि किसी भी प्रकार से वो क्या नाम है उनके जो पुत्र हैं वो वापस आ जाए। अब यहाँ पे क्वेश्चन और बनेगा बच्चों कि इसी में ना पद में एक कहा गया है कि राघव राघव एक बार फिर आवो। ठीक है, इस प्रकार से राघव एक बार फिर आवो। दरअसल इसका मतलब ये है कि माता कौशल्या जो है आ, आ, माता कौशल्या जो है वो ये कह रही हैं कि हे राघव, यानी कि हे हे राम, तुम अपनी माता के लिए ना सही, कम से कम अपने घोड़े के लिए तो एक बार वापस आ जाओ, क्योंकि तुम्हारे घोड़े ने तुम्हारे जाने के बाद उसने खाना तक नहीं खाया, वो पतला हो गया, कमजोर हो गया, छीड़ हो गया, दुर्बल हो गया, उसकी आंखों से आंसू आते रहते हैं। मेरे लिए ना सही राघव, एक बार कम से कम अपने घोड़े के लिए वापस आ जाओ। तो एक क्वेश्चन आपका ऐसे भी बन सकता है, ठीक है, और ऐसा प्रश्न आया हुआ है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे जैसे मुझे याद आया कि हाँ दिमाग में एक इंटेंशन क्या ये क्वेश्चन आ सकता है तो बता दिया मैंने आपको। ठीक है, तो इस तरीके से आपके ये सारे क्वेश्चन हो गए। अब बारी आती है हमारे अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, जो कि है काव्यांश की सप्रसंग व्याख्या, और ये छह नंबर के है। अब काव्यांश जो है ये दिया गया है बच्चों बारह मासा से, और बारह मासा से क्या दिया गया है? अगहन देवस घटा निसिबाड़ी, दूभर दुखसो जाई किम काड़ी। अब धन देवस बिरह भाराती, जरे बिरह जो दीपक वाती। कापा हिया जनावासी यो, तो मैं जाई हो संग पियो। घर घर चीर रचा सबका हूँ, मोर रूप रंग ले गना हूँ। पलटी न बहुरा गौ गौ जो बिछोई, अब हूँ फिरे फिरे रंग सोई। सियरी अग्नि बिरहनी हिय जारा, सुलगी सुलगी दगदे भय छारा। यह दुख दगद न जाने कंतु जोवन भस्मंतु।
पिया सो कहूँ संदेशर ए भवरा ए काग, सो धनि विरह जरी गई तेही के धुआं हम लाग। तो यहाँ पे अगहन मास में जो विरहिणी नागमती है उसकी जो दशा है इसको बताया गया है। तो देखो बच्चों, सप्रसंग व्याख्या करने के लिए आपको क्या करना है, पहले तो शुरुआत के तीन से चार वर्ड और आखिरी के तीन से चार वर्ड ये लिखने और बीच में इस तरीके की एक लाइन खींच देनी है, ठीक है। फिर सबसे पहले आप बताएंगे बच्चों कि संदर्भ, संदर्भ में आप बताएंगे कि ये लाइनें कहाँ से ली गई हैं और कवि कौन है। तो लाइनें ली गई हैं बारह मासा से, कवि हैं मलिक मोहम्मद जायसी जी। फिर आप बताएंगे बच्चों दूसरे पॉइंट पे प्रसंग, यानी कि प्रसंग में ये बताएंगे कि आखिर इसमें क्या कहा गया, सारांश क्या है। तो उपरोक्त पंक्तियों में कवि ने नागमती के विरह व्यथा का वर्णन किया है, जिसे उसका, उसका पति पद्मावती से शादी करने के लिए छोड़कर चला गया। और यहाँ पे अब ये भी कह सकते हो कि अगहन मास में, ठीक है ना, अगहन मास में विरहिणी नागमती की जो विरह दशा है इसका वर्णन किया गया है, ठीक है। अब तीसरे पॉइंट में आप बताएंगे बच्चों इसकी व्याख्या क्या है। तो देखो व्याख्या में आपको क्या करना है, आपने ये जो कविता पढ़ी इसमें हर एक लाइन में जो भी आपको मतलब समझ में आ रहा है बस वो लिख देना है। जैसे कि कवि नागमती के माध्यम से अगहन मास में उसके विरह का वर्णन करते हुए कहता है कि इस अगहन मास में दिन छोटे और रातें लंबी हो गई हैं, जिससे नागमती की विरह वेदना भी लंबी हो गई है। वह विरह की अग्नि में दिन रात जलती है, जैसे दीपक में बातें जलती हैं। उसके लिए यह विरह वेदना असहनीय है। घर घर में स्त्रियां रंगीन रंगीन वस्त्र पहनती हैं, स्वयं को सुसज्जित करती हैं, श्रृंगार करती हैं, परंतु नागमती को यह सब कुछ अच्छा नहीं लगता। बाकी स्त्रियां श्रृंगार करती हैं, लेकिन नागमती श्रृंगार नहीं करती, क्योंकि उसे लगता है कि उसका रंग, उसका रूप, उसका सौंदर्य, उसका श्रृंगार उसके पति के साथ ही चला गया। उसका पति उसे एक बार छोड़कर ऐसा गया कि वापस ही ना आया। यदि वह वापस आ जाता है तो उसकी खुशियां, उसका रूप, सौंदर्य, श्रृंगार सब वापस आ जाएगा। नागमती कहती है कि सर्दी भी उसकी विरह की इस अग्नि को शांत करने की अपेक्षा और बढ़ा रही है। ठंडियों में तो जो अग्नि है उसकी जरूरत पड़ती है हमें, ठीक है, लेकिन उसके अंदर की जो विरह रूपी अग्नि है ये और बढ़ती जा रही है इस ठंडी के मौसम में। विरह की आग में उसका यौवन रूपी जो जीवन है ये भस्म हो रहा है। भंवरे और कौवों के माध्यम से वो अपने पति को संदेश भेजती है कि उनकी पत्नी विरह की आग में जलकर मर रही है, उसी आग के निकले धुएं के प्रभाव से वे भी काले हो गए हैं। ठीक है, तो व्याख्या में हमने क्या क्या बताया, जो भी लाइनों का मतलब था। अब बारी आती है बच्चों विशेष की।
ठीक है, चौथे पॉइंट में आप बताओगे विशेष क्या है। तो इसमें नागमती की विरह वेदना का मार्मिक चित्रण है, भाषा ठेठ अवधि है, छंद दोहा चौपाई है, रस वियोग श्रृंगार है, अलंकार उपमा रूपक अनुप्रास है, प्रकृति का सजीव चित्रण है। तो ऐसे ऐसे आप यहाँ पे लिख सकते हो। ठीक है, तो काव्यगत विशेषताएं क्या क्या हैं मेरे हिसाब से अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना बच्चों। तो इस तरीके से आपका ये जो क्वेश्चन था, आ, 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 अरे कहाँ चला गया नौवा वाला, ये रहा सप्रसंग व्याख्या, ये आपको मैंने समझा दिया अच्छे से। ठीक है, अब मैं एक काम करता हूँ, आपको क्वेश्चन नंबर टेंथ करवाने से पहले जो हमारा पहला वाला सैंपल क्वेश्चन पेपर था ना, इसके आपको कुछ मैं क्वेश्चंस दिखा देता हूँ ताकि आप जो ना उसकी भी प्रैक्टिस कर लेना। ओके, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो देवसेना का गीत है इसकी आपको जो मूल संवेदना है ये बतानी है। तो देवसेना की मूल संवेदना या फिर देवसेना के गीत का प्रतिपाद्य क्या है, इसके बारे में आप यहाँ से पढ़ सकते हो। मैंने पिछली वीडियो में, पिछले sample paper में आपको इसे समझा रखा है। ठीक है, इस sample paper में सिर्फ आपको मैं दिखा दूंगा कि पिछले जो sample paper था उसके अंदर हमने क्या कंटेंट डिस्कस किया था। ओके, इसके अलावा हमने डिस्कस किया था कि माघ के महीने में विरहिणी नागमती को क्या अनुभूति होती है, ये तो अभी आपको मैंने बता ही दिया है। यह दीप अकेला है पर इसको भी पंक्ति को दे दो, इस आधार पर व्यष्टि का समष्टि में विलय क्यों और कैसे संभव है, तो इसके बारे में भी देख सकते हैं। मैंने आ, सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, ये देखो। ठीक है, ये आपका गा वाला क्वेश्चन का आंसर हो गया, वो दीपक वाला जो था ना वो वाला। फिर यहाँ पे एक क्वेश्चन और था आपका कि मैं जानो निज नाथ स्वभाव, यानी कि मैं अपने नाथ के स्वभाव को जानता हूँ। तो इसके माध्यम से भरत जी ने राम के स्वभाव की किन किन विशेषताओं को संकेत किया है, तो भी मैंने आपको समझा रखे अच्छे तरीके से, है ना। ये देखो, और इसी के बाद एक आपकी सप्रसंग व्याख्या थी बच्चों, जो कि यहाँ से शुरू थी कि पुल की शरीर स्वभाव ठाणे, ये बेसिकली है भरत राम के प्रेम से, या फिर पद कह लीजिए तुलसीदास जी के। आ, ये रहा देखो, भरत राम का प्रेम से अवतरित है, जिसके कवि तुलसीदास जी हैं। व्याख्या भी अच्छे तरीके से मैंने करवा रखी है आपको, है ना। तो यही चीजें हैं, अगर आपने देखी होगी पिछली वीडियो तो आपको पता होगा। चलिए अब हम अपने नए वाले sample paper के क्वेश्चन को देखते हैं। ठीक है, अब ध्यान से देखो, क्वेश्चन नंबर टेंथ ये चैप्टर से संबंधित फाइव मार्क्स का एमसीक्यू रहेगा। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ ये दो नंबर के आपके दो क्वेश्चन रहेंगे, और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ ये आपका छह नंबर का सप्रसंग व्याख्या होने वाली है। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन टेंथ क्या कहता है कि पठित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्पों को चुनिए। अब देखते हैं बच्चों यहाँ पे क्या कहा गया है। तो यहाँ पे कहा गया है कि जो व्यक्ति किसी काम का नहीं, गांव के लोगों की गलत धारणा है कि निठल्ला, कामचोर, पेटू आदमी ही संवरीय का काम करता है। वो बंदा जिसके आगे ना ना पीछे पगा, यानी कि ना तो आगे कोई है ना पीछे कोई है, बिना मजदूरी लिए ही जो गांव-गांव संवाद पहुंचावे उसको और क्या कहेंगे, औरतों का गुलाम। जरा सी मीठी बोली को सुनकर, औरतों की जरा सी मीठी बोली सुनकर ही नशे में आ जाता है, ऐसे मर्द को भी भला मर्द कहेंगे।
किंतु गांव में ऐसा था ही कौन जिसके घर की माँ, बेटी, बहू, बहन इसका संवाद हरगोविंद ने नहीं पहुंचाया हो। लेकिन ऐसा संवाद जब वो बड़ी बहुरिया का वो पहली बार लेके जा रहा था। अब यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा हमारा कि जो संवदिया है इसका अर्थ क्या है। तो संवदिया का मतलब क्या है बच्चों? संवदिया का मतलब है संदेशवाहक, यानी कि संदेश को देने वाला। सेकंड, बड़ी बहुरिया ने हरगोविंद को क्यों बुलवाया था? क्या वो उसके माध्यम से अपने मायके संदेश भेजना चाहती थी? वह उसका प्रेमी था, उसे कर्ज मांगना था उसे, या फिर उसकी शिकायत आई थी, या फिर शिकायत करनी थी उसे? ठीक है, तो किससे बुलाया था बच्चों? क्योंकि वह उसके माध्यम से अपने मायके संदेश भेजना चाहती थी, क्योंकि वो उसका मायका ही उसके जीवन की आखिरी उम्मीद बचा था। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन, संवदिया वहां पे उसके मायके पहुंचकर अपना संदेश यानी कि जो संवाद है वो क्यों नहीं सुना पाया? ठीक है, तो उसे ऐसा लगा कि इसमें उसे अपने गांव की बेइज्जती होगी। ठीक है, क्यों होगी? क्योंकि उसके मायके वाले क्या सोचेंगे कि इस गांव की जो लक्ष्मी है बड़ी बहुरिया, उसको ही किसी प्रकार का सुख नहीं मिल रहा है, वहां पे वो इतनी दुखी है, तो बेइज्जती तो उसमें उसके गांव की होगी, वो अपने गांव की बेइज्जती करवाना नहीं चाहता था संवदिया, इसीलिए उसने कुछ कहा नहीं। चौथा, बड़ी बहुरिया की दुख तकलीफ में क्यों थी? तो बड़ी बहुरिया जो है, सबसे पहली बात तो पति की मृत्यु हो गई थी इसलिए दुखी थी। दूसरा, पति की मृत्यु के बाद बंटवारा हो चुका था। और तीसरा, पति की मृत्यु के बाद बंटवारे होने के बाद भी उसके ऊपर बहुत सारा उधार था जिसे वो चुका नहीं पा रही थी। तो मृत्यु, बंटवारा और उधार ना चुका पाना, इन सभी वजह से वो बहुत ज़्यादा दुखी थी। उसके बाद जब संवदिया अपना संदेश नहीं सुना पाया तो वो वापस आ जाता है। तो जलालगढ़ वापस पहुंचने के बाद संवदिया ने बड़ी बहुरिया से क्या प्रार्थना की? तो बड़ी बहुरिया से यह प्रार्थना की कि आ, क्या नाम है, वह हरगोविंद के घर आ जाए, ठीक है, या फिर गांव छोड़कर कहीं ना जाए। तो उसने क्या बोला था संवदिया ने? उसने बोला था कि वो गांव छोड़कर कहीं ना जाए, आज से आपकी सेवा मैं करूंगा, आपके सारे काम मैं देखूंगा। ठीक है, ये बोला था उसने। तो इस प्रकार से I think ये का वाला जो है इसका ये राइट होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपका जो पहला क्वेश्चन था चैप्टर वाला वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया, पांच एमसीक्यू। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जो कि क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। अब इसमें कहा गया है गद्य खंड पर आधारित निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों को लगभग चालीस शब्दों में लिखिए। ठीक है, वैसे तो तीन ही बोले गए हैं, लेकिन मैंने चार क्वेश्चन ले रखे हैं। ठीक है, तो देखो पहला क्वेश्चन संवदिया वाले से ही है, संवदिया की क्या विशेषताएं हैं और गांव वाले के मन में संवदिया की क्या अवधारणा है। ठीक है, तो संवदिया की क्या क्या विशेषताएं हैं?
तो संवदिया के बारे में देखो, सबसे पहली बात तो ये कि संवदिया जो है ना, ये वातावरण को सूंघ कर ही संवाद का अनुमान लगा लेता है। यानी कि संवदिया जो है वो एनवायरनमेंट को देखकर ही पता कर लेता है यहाँ यहाँ पे संवाद है या नहीं है। अगर है तो कैसा संवाद है, दुख का है, हंसी का है, शोक का है, कैसा है, ठीक है। संवदिया व्यक्ति बहुत ही भावुक है, वह एक संवेदनशील है, समझदार है। आप आप खुद बताओ कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि जिस तरीके से उसको संवाद सुनाया जा रहा है, सेम उसी हाव भाव में, उन्हीं शब्दों में, उसी इमोशन के साथ में उसको डिलीवर करना कोई छोटी मोटी बात है नहीं। इसीलिए ये बहुत भावुक, संवेदनशील और समझदार व्यक्ति है। वह ईमानदार है, वह दूसरों की मदद करता है, वह चतुर है। लेकिन जो गांव वाले हैं इनके मन में संवदिया की धारणा ही अलग है। कौन सी? संवदिया निठल्ला है, कामचोर है, पेटू आदमी संवदिया है। संवदिया वो है जिसके आगे पीछे कोई नहीं होता, बिना मजदूरी के जो संवाद पहुंचाता है वो औरतों का गुलाम होता है, संवदिया औरतों का गुलाम है, ठीक है। ऐसी कुछ बातें यहाँ पे कही गई थी। ओके, तो बस यही था आंसर। अब इसी के सेकंड क्वेश्चन को देखो बच्चों कि चौधरी साहब एक खास हिंदुस्तानी रईस थे, स्पष्ट कीजिए। यानी कि प्रेमचंद के छाया छाया स्मृति में जो लेखक हैं उन्होंने चौधरी साहब के बारे में कहा कि चौधरी साहब एक अच्छे खासे हिंदुस्तानी रईस थे। कैसे कह सकते हो? तो चौधरी साहब एक अच्छे खासे हिंदुस्तानी रईस थे, कैसे? वसंत पंचमी, होली इत्यादि अवसरों पर उनके यहाँ खूब नाचरंग व उत्सव हुआ करता था, ठीक है। तो इससे उनकी अमीरी का पता चलता है। प्रत्येक कार्य वो नौकरों से करवाया करते थे, इससे पता चलता है। एक छोटे लड़के का उनके पीछे पान की तस्वीर लेकर लगे रहना इस बात का घोतक है, इस बात का सबूत है कि वो अमीर थे। उनकी हर एक अदा से रियासत या फिर तबीयतदारी टपकती थी जो कि अमीरी को दर्शाती है। तो चौधरी साहब एक अच्छे खासे हिंदुस्तानी रईस व्यक्ति थे, ठीक है। चलो अब इसी का देखते हैं गा वाला क्वेश्चन। लेखक के द्वारा घड़ी के पुर्जे के माध्यम से धर्म के रहस्य की व्याख्या किस प्रकार की गई है? तो घड़ी के माध्यम से कैसे की गई है, देखो ध्यान से। लेखक के द्वारा घड़ी के पुर्जों के माध्यम से धर्म के रहस्य की व्याख्या। दरअसल लेखक ये कहता है कि लेखक ने घड़ी के पुर्जों की जानकारी को केवल घड़ी साज तक ही सीमित नहीं कर नहीं रखा। अर्थात जैसे आपकी जो घड़ी है कभी खराब हो जाती है तो आपको तो उसकी जानकारी है नहीं उसके कल पुर्जों की, तो आप जाते हैं घड़ी ठीक करवाने के पास, जैसे बोलेंगे घड़ी साज। तो लेखक ने घड़ी के पुर्जों की जानकारी केवल घड़ी साज तक ही सीमित नहीं रखी, अपितु जो साधारण व्यक्ति हैं उनको भी घड़ी को खोलकर देखना चाहिए, उसके कल पुर्जों को साफ करना आना चाहिए और फिर जोड़ने का भी अधिकार होना चाहिए। अर्थात यहीं पे धर्म की बात की गई है। धर्म के गूढ़ रहस्यों को जानने के लिए हमें धर्म उपदेशक जैसे बहुत सारे आ, बाबा वगैरह हो गए या फिर जो भी आ, क्या नाम है धर्म उपदेशक हो गए, सिर्फ इन्हीं तक सीमित मत रहो, बल्कि खुद भी ग्रंथों को पढ़ो और धर्म के गहरे गहरे अर्थों को समझने का जो प्रयत्न है वो करो। ये कहा गया है इसमें घड़ी के माध्यम से धर्म के रहस्य को जानना। ठीक है, अब इसी में हमारा जो अगला क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कहता है, ढेले चुन लो पाठ में व्याप्त अंधविश्वास क्या है तथा वर्तमान पर विश्वास से क्या तात्पर्य है। तो ढेले चुन लो पाठ में व्याप्त अंधविश्वास क्या है और वर्तमान में अविश्वास से क्या तात्पर्य है, आओ ध्यान से देखो। सबसे पहली बात, समाज में व्याप्त अंधविश्वास। दरअसल ढेले चुन लो पाठ में अपने जीवन साथी को चुनने के लिए सोने, चांदी और लोहे की पेटियां अथवा विभिन्न स्थानों की मिट्टी के ढेलों पर विश्वास एक अंधविश्वास मात्र है। ठीक है, जिसका कोई वैज्ञानिक तथ्य नहीं है। ऐसे अंधविश्वास समाज के सहायक ना होकर इसका घातक होते हैं। जैसे कि मिट्टी के ढेले की अगर हम बात कर लें तो चार तरीके के मिट्टी के ढेले उस लड़की के सामने रखे जाते थे। ठीक है, एक होता था बेसिकली किसी खेत का, ठीक है, एक होता था खेत की मिट्टी का, अगर इसे उठाया तो उसका जो बेटा होगा, जो संतान होगी, वो बनेगी जमींदार। ठीक है, दूसरा होता था चरागाह की भूमि का, अगर उसने इसको उठाया तो उसकी जो क्या नाम है, संतान होगी वो पशुधन बनेगी। ठीक है, तीसरा होता था आ, क्या नाम है, वेदी, यानी कि जो हवन होता है ना, उसकी वेदी की मिट्टी का ढेला अगर वो उठाता है तो जो उसकी संतान होगी वो पुरोहित टाइप में बनेगी। लेकिन चौथा अगर उठाया जो कि शमशान की मिट्टी का ढेला था, तो ये पति के दुख का कारण बनेगी। इसको बेसिकली माना जाता था ये गलत है। ठीक है, ऐसी चीजें। तो ये सब क्या है, ये अंधविश्वासी तो है। उसके बाद सोने चांदी की लोहे की पेटियां आ जाती हैं। वर्तमान पर विश्वास की बात करें तो लेखक मोर, कबूतर, मोहर, पहाड़, चक्की इत्यादि विभिन्न उदाहरण देकर अपने विचार पुष्ट करते हैं कि भविष्य की नींव कल्पना मात्र पर ना टिकाकर सत्य की मजबूत धरती पर खड़ी करनी चाहिए। वर्तमान के सत्य को नकारना नहीं चाहिए तथा भविष्य की कल्पना को सत्य मान, मान स्वीकार नहीं चाहिए। सिंपल सी बात है, वर्तमान में जो हो रहा है उसको स्वीकार करो, उस सत्य को नकारो मत, और भविष्य में क्या होगा उसको भविष्य पे छोड़ दो। तुम कर्म करते जाओ, फल आपको मिलता रहेगा। तो वर्तमान पर विश्वास क्या है ये आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हो गया बच्चों आपका यहाँ पे अच्छे तरीके से कंप्लीट, जो कि आपके चैप्टर से संबंधित था। अब बारी आती है हमारे अगले क्वेश्चन की, जो कि है आपके गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या। ठीक है, निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करो। वैसे तो मैंने यहाँ पे बहुत बड़ा सप्रसंग व्याख्या दे दिया है, ठीक है, क्वेश्चन दे दिया है। आपको ज्यादा से ज्यादा चार से लेके पांच लाइनें मिलेंगी, बस उसी की आपको व्याख्या करनी होगी। मैंने तो इतना बड़ा लिख दिया है कि आप चाहो तो पूरा का पूरा इसी को व्याख्या में लिख सकते हो। ठीक है, तो शुरुआत कहाँ से हो रही है? चौधरी साहब तो अच्छे खासे अच्छे खासे तरह से परिचित हो गया था। चौधरी साहब से तो अब अच्छी तरह से परिचित हो गया था। उन प्रश्नों के लिए पहले क्यों साहब आ, अक्सर लगा रहता था, ऐसा कुछ कहा गया। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले शुरुआत के तीन चार शब्द, चौधरी साहब तो डैश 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 अक्सर लगा रहता था। संदर्भ क्या है, तो गद्य जो है हमारा यानी कि चैप्टर, इसके प्रेमधन की छाया स्मृति से अवतरित है। लेखक हैं पंडित रामचंद्र शुक्ल जी, ठीक है। उसके बाद प्रसंग में क्या कहा गया है, तो इन पंक्तियों में लेखक ने चौधरी प्रेम लेखक ने चौधरी प्रेमधन जी के घर के वातावरण का वर्णन करते हुए ये स्पष्ट किया है कि उनके व्यक्तित्व एवं कृतित्व में हिंदुस्तानी संस्कार ही बसते हैं, यानी कि उनके व्यक्तित्व में, उनके कथनी में और करनी में हिंदुस्तानी संस्कार ही बसते हैं। अब बारी आती है बच्चों व्याख्या की, तो व्याख्या में लिखेंगे शुक्ल जी का आना जाना प्रेमधन जी के घर में एक लेखक के रूप में लगा रहता था। प्रेमधन जी को देखकर शुक्ल जी उन्हें कौतूहल की दृष्टि से देखा करते थे, क्योंकि वे प्रेमधन जी को प्राचीन कवियों के रूप में मानते थे। वे हिंदुस्तानी रईसों की भांति जीवन व्यतीत करते थे, अर्थात उनके घर में होली, वसंत पंचमी, ये सभी उत्सव पूरे जोश और उल्लास से मनाए जाते थे, जिसमें भारतीय संस्कृति की झलक साफ साफ दिखाई पड़ती थी। उनकी बातचीत का ढंग नौकरों के साथ अनूठा होता था। चौधरी साहब से तो अब वह अच्छी तरीके से परिचित हो गया था। अब उनके यहाँ मेरा जाना एक लेखक की हैसियत से होता था। हम लोग उन्हें एक पुरानी चीज़ समझा करते थे। इस पुरातत्व की दृष्टि में प्रेम और कौतूहल का अद्भुत मिश्रण था, ठीक है। और फिर वो कैसे रईस व्यक्ति दिखते थे, कुछ कुछ ऐसे। इतना बड़ा वैसे आपको लिखना नहीं है, ये तो मैंने ज़्यादा ही बड़ा लिख दिया है, ठीक है, आठ नंबर के हिसाब से लिख दिया मैंने, तो इतना बड़ा नहीं, छोटा लिखना है आपको। फिर विशेष आ जाएगा, तो विशेष कैसा है, भावपूर्ण, खड़ी बोली है, बोलचाल की भाषा की शैली अपनाई है। तो भाषा कैसी है, प्रभाव वाली है, खड़ी बोली है, बोलचाल की भाषा की शैली अपनाई गई है। शब्द भंडार, तत्सम तद्भव इसका उपयोग है, लोकोक्ति मुहावरों का उपयोग है, शैली में वर्णात्मक शब्द हैं, शक्ति अभिधा शब्द हैं, इस प्रकार का उपयोग किया गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं और ये हो गई आपकी सह प्रसंग व्याख्या कंप्लीट। अब देखो, अब आपको मैं पहले sample paper के कुछ क्वेश्चन दिखा देता हूं। ओके, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो क्वेश्चन इलेवेंथ में गद्य पे आधारित क्वेश्चन थे हमारे। लेखक का hindi साहित्य के प्रति झुकाव किस प्रकार बढ़ता गया, प्रेमधन की छाया स्मृति के पाठ के आधार पर बताओ। तो सबसे पहला रीजन था कि लेखक के पिता फारसी थे और hindi के प्रेमी थे, इसीलिए। दूसरा, उनके घर में भारतेंदु जी के द्वारा रचित जो नाटक थे इनका वाचन होता था, रामचरितमानस, रामचंद्रिका। तीसरा, hindi प्रेमियों की जो मंडली थी, जब लेखक का इससे परिचय हुआ तो उसका झुकाव और तेजी से hindi साहित्य की तरफ हुआ। ये तीन रीजन है, ठीक है।
ढेले चुल्लो पाठ में किस अंधविश्वास की ओर संकेत किया गया है? तो इस अंधविश्वास की ओर संकेत किया गया, मैंने आपको बता रखे सारी चीजें, ठीक है। अभी आपको आपको बता रखा था कि जो विवाह रीति है इसका वर्णन किया गया है और वो अंधविश्वास का प्रतीक है, और कैसे है ये भी बता रखा है, ठीक है। फिर थर्ड क्वेश्चन था, फणीश्वर नाथ रेणु के अध्याय संवदिया की मूल संवेदना लिखिए। तो संवदिया का जो प्रतिपाद्य है, जो मूल संवेदना है वो क्या है, ये भी आपको मैंने बता रखी है। फिर बालक की प्रवृत्तियों का गला घोटना अनुचित है, पाठ में ऐसा आभास किन स्थलों पर होता है, उसकी प्रवृत्तियों का गला घोटा जा रहा है, तो ये भी मैंने आपको बता रखा है अच्छे तरीके से, ठीक है। जब प्रश्न उत्तर चल रही होती है और उस समय जब इनाम में मांगा जाता है ना उससे कि लड्डू तुम्हें क्या चाहिए और ऑप्शन दिया जाता है, तब उसके मुख पे विलक्षण जो बेसिकली हाव भाव परिवर्तन हो रहे होते हैं वही इसको दर्शाते हैं, ठीक है। और एक आपकी सैफ सिंह व्याख्या थी जो कि आपके संवदिया वाले चैप्टर से थी, ठीक है, पढ़ सकते हो आप चाहो तो इसको, मैंने आपको पिछली वीडियो में समझा रखा है, ओके। चलिए, तो इस तरीके से चैप्टर वाले जो क्वेश्चंस थे वो तो हमारे पूरे हो गए। अब हम बात करेंगे बच्चों आगे, ठीक है, जो कि हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और इसमें कहा गया है इन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं, पांच पांच नंबर के दो क्वेश्चन है, ठीक है, हैं तो तीन लेकिन आपको दो के आंसर करने हैं। पहला क्वेश्चन है, बिस्कोहर की माटी पाठ के आधार पे बिस्कोहर गांव में बरसात, बादल, मैदान, खेत, तालाब और फूलों का जो चित्रण किया गया है इसका उल्लेख करो। एक प्रकार से बिस्कोहर के पाठ में जो गांव का वर्णन किया गया है उसी को हमें अच्छे से समझाना है। तो आओ बच्चों एकदम ध्यान से पढ़ते हैं और बढ़िया तरीके से। देखो क्या कहा गया है। बिस्कोहर में बरसात आने से पहले बादल ऐसे घिरते थे कि दिन में अंधेरा हो जाता था, ठीक है। तो बादलों की क्या विशेषता है बच्चों और बरसात की क्या विशेषता है कि बिस्कोहर में जब बरसात होने वाली होती थी तो उस समय जो बादल आते थे वर्षा वाले, वो इतने काले इतने घने होते थे कि रात में ही अंधेरा हो जाता था। बरसात कई दिनों तक होती थी जिसके कारण कच्चे घरों की दीवारें तक गिर जाती थी तथा कुछ घर धंस जाया करते थे। बरसात आने पर पशु पक्षी सभी पुलकित हो उठते हैं। बरसात में कई कीड़े भी निकल आते हैं। उमस के कारण मछलियां मरने लगती हैं। पहली बारिश में दाद, खाज, फोड़ा फुंसी ठीक हो जाते हैं, ठीक है। तो ये बरसात उसका प्रकोप हो गया। गांव में क्या होता है, मैदानों, खेतों और तालाबों में कई प्रकार के सांप होते हैं। सांपों को देखने में डर लगता है, रोमांच भी दोनों होता है। जैसे कि ढोंडा और मजगिदवा विषहीन सांप होते हैं। ढोंडा को वामन जाति का मानकर उसे मारा नहीं जाता, वामन जाति यानी कि पंडित जाति का मान के नहीं मानते।
धामिन भी विषीन है। घोर कड़ाईच, भाटिया तथा गेहूं खतरनाक हैं, जिसमें से सबसे अधिक गेहूं खतरनाक है, जिसे फिटारा कहते हैं। तो खेत, मैदान, तालाब, सांप की बात हो गई। उसके बाद में फूलों की बात आती है। तो लेखक के गांव में कमल भी खिलते हैं। हिंदुओं के हिंदुओं के यहाँ कमल पत्र पर भोजन परोसा जाता है। कमल पत्र को पुरैन भी कहते हैं तथा कमल की नाल को मशीन कहते हैं। कमल ककड़ी केवल बिक्री के लिए प्रयोग की जाती है। गट्टा कमल बीज खाया जाता है। कुछ ऐसी ऐसी बातें हैं, ठीक है। तो ये था आपका एकदम परफेक्ट आंसर, जो कि मुझे लगा कि आपको एकदम अच्छे से समझ आ जाएगा। ओके बच्चों, तो ये हो गया आपका। अब इसी के बाद अब हमारा अगला क्वेश्चन है कि भैरव ने सूरदास की झोपड़ी क्यों जलाई, कोई दो महत्वपूर्ण कारण लिखिए। तो भैरव ने सूरदास की झोपड़ी क्यों जलाई, इसके दो कारण कौन कौन से थे? दोनों ही कारण एक दूसरे से मिलते हैं। भैरव ने सूरदास की झोपड़ी बदला लेने के लिए यानी कि ईर्ष्या के भाव से जलाई। अब वो दो प्रकार से बदला लेना चाहता था। पहला तो सुभागी को शरण देने के कारण, अर्थात भैरव अपनी पत्नी सुभागी को रोज नशे में पीटता था। एक दिन सुभागी तंग आकर भैरव की मां से बचकर सूरदास के शरण में आ गई। सूरदास ने उसे शरण देकर भैरव की मां से उसे बचाया, जिससे भैरव की जगह सहाई हुई। ठीक है, जैसे कई बार क्या होता है कि जो आम लोग होते हैं, ठीक है, किसी फैमिली में अगर पीने वाला कोई व्यक्ति है, वो अपनी पत्नी को मारता है और वो किसी और के घर में जाके छुप जाती है, तो उसकी बहुत जगह सही होती है। लोग उस पर हंसते हैं, उस व्यक्ति पे जो मार रहा होता है पीकर। ठीक है, अब उसके बाद एक तो जगह सही हुई, तो जो भैरव है इसके अंदर ईर्ष्या का भाव उत्पन्न हो गया। उसके बाद भैरव के मन में सूरदास के प्रति ईर्ष्या भाव के कारण कैसे वो सुभागी को बार बार उसकी माँ से बचाता था और वो मतलब जो सुभागी थे वो घर में जाके छिप जाती थी, तो इसकी वजह से उसकी जगह सही हुई। तो उसने क्या सोचा, अब तो मैं बदला लूंगा। और बदला लेने के लिए क्या किया, उसने झोपड़ी में आग लगा दी। झोपड़ी में आग लगाई ये तो एक अलग बात है, उसने झोपड़ी में रखे हुए उसके जो पैसों की पोटली थी, ठीक है, जिसमें उसके पैसे रखे थे, ये भी उसने अपने पास रख लिए। ठीक है, एक ये भी पॉइंट आ जाएगा आपका इस तरीके से, समझ गए। चलो अब एक आखिरी क्वेश्चन है बच्चों कि लेखक विश्वनाथ ने किन आधारों पर अपनी मां की तुलना बत्तख से की है, यानी कि उसने अपनी मानव मां और बत्तख मां इसकी तुलना कैसे की है, ये हमें बतानी है। तो आओ बच्चों समझते अच्छे तरीके से। देखो, लेखक ने बत्तख मां और मानव शिशु मां की तुलना करते हुए कई पक्ष सामने रखे हैं। ठीक है, कुछ समानता है दोनों में, जैसे कि खतरों से बचाना, सतर्कता और कोमलता से देखरेख, आने वाले खतरे को भांप लेना। अब देखो, खतरों से बचाना, जिस प्रकार बत्तख अपने पंखों को फैलाकर अपने अंडों को दुनिया की नजरों से बचाकर रखती है, ठीक उसी प्रकार से हमारी माएँ यानी कि मानव माँ भी अपने बच्चों की ढाल बनकर उन्हें दुनिया के खतरों से बचाती है।
दूसरा, सतर्कता और कोमलता से देखरेख। जिस प्रकार से बत्तख माँ अपनी पैनी चोंच से सतर्कता बरतते हुए अपने पंखों के अंदर अपने जो अंडे होते हैं इसको छुपाती है, उसी प्रकार मानव माँ भी अपने बच्चे को जब डांटती है या फिर प्रेम से दो चार थप्पड़ भी लगाती है तो वो इस बात का ध्यान रखती है कि उसको कहीं नुकसान ना पहुंचे। ठीक है। फिर है आने वाले खतरे को भांप लेना। बत्तख माँ की निगाह सदैव उस आसमान में उड़ने वाले कौवे पर होती है, ठीक है, जो कि उसके लिए खतरा है, उसके लिए, उसके अंडों के लिए, उसके बच्चों के लिए। उसी प्रकार से मानव माँ भी बच्चे पर आने वाले संभावित खतरे को भांप लेती है। ठीक है, तो इसी प्रकार से तो खतरों से बचाना, सतर्कता, कोमलता से देखरेख, आने वाले खतरों को भांप लेना, इन सभी के आधार पर हम कहते हैं कि लेखक ने बत्तख माँ और मानव माँ की तुलना इस प्रकार से की है। ठीक है, अब आपको पिछले sample paper के कुछ क्वेश्चन दिखा देता हूं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो बच्चों, एक क्वेश्चन था, तो हम सौ लाख बार बनाएंगे, इस कथन के संदर्भ में सूरदास के चरित्र की विवेचना कीजिए। तो ये मैंने आपको बता रखा था बच्चों, इसका मतलब ये है कि उसके अंदर हार ना मानने की प्रवृत्ति है, वो हमेशा परिश्रम करने को तैयार रहता है, वो कर्मशील है, मेहनती है, उसने अंधा होते हुए भी बहुत सारे पैसे कमा लिए, निर्णय लेने की क्षमता है, वो किसी भी परिस्थिति को मौन रहकर स्वीकार नहीं करता, बल्कि उस परिस्थिति के प्रति सकारात्मक निर्णय लेकर जीवन में आगे बढ़ता है। वह हृदयकारी था, परोपकारी था, उसे पता था कि सुभागी को अगर वो शरण देगा तो उस पर विपदा आएगी, उस पर संकट आएगा, लेकिन फिर भी उसने सुभागी को शरण दी। आशावादी दृष्टिकोण है उसके अंदर, जब उसकी झोपड़ी जल जाती है, वो साइड में बैठा होता है, तो मिठुआ की आवाज़ सुनकर मिठुआ कहता है ना अपने दोस्त से कि खेल खेल में क्यों रोते हो, खेल में तो हार जीत लगी रहती है। तो इसी बात को सुनकर सूरदास के अंदर आशावादी दृष्टिकोण उत्पन्न होता है। ठीक है, ये चीजें थी। और भी आपको मैंने क्वेश्चन करवा रखे थे, जैसे कि बिस्कौर की माटी पाठ के आधार पे प्रकृति, नारी और सौंदर्य संबंधी जो लेखक की मान्यता है ये बताते हुए फूल की विशेषता लिखो। तो मैंने सारी चीजें आपको बता रखी हैं। पहले तो तीन नंबर में आपका ये हो जाएगा कि लेखक की प्रकृति, नारी, सौंदर्य संबंधी मान्यताएं क्या हैं, और फिर दो नंबर में फूल की विशेषताएं आ जाती हैं। तो ऐसे करके आपको आंसर लिखने थे बच्चों, जो कि मैंने आपको बता दिए अच्छे तरीके से। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों आज का हमारा जो sample paper है ये हो जाता है पूरा। ठीक है, अब जो हमारा ये sample paper है आपके ट्वेल्थ के hindi के लिए पूरा हो गया। और हाँ, अब एक बार सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में एक चीज़ ज़रूर बताना, ठीक है, क्या आपको कल के पेपर से पहले एक सैंपल क्वेश्चन पेपर और चाहिए, यानी कि sample paper नंबर जो थर्ड है ये भी आपको चाहिए? अगर चाहिए तो फटाफट से सारे बच्चे लिखो नीड SQP third.
ठीक है, लिखो सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में नीड एसक्यूपी थर्ड, अगर आपको चाहिए तो फटाफट से बताओ, ठीक है, ताकि आपकी प्रैक्टिस और भी अच्छी हो जाए। बाकी आप सभी बच्चों को आपके ट्वेल्थ क्लास के hindi इलेक्टिव के mid term के एग्जाम के लिए मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। अच्छे से पेपर करना बच्चों, तैयारी बहुत अच्छी कर ली है। कमेंट के हिसाब से मैं आपके लिए एक वीडियो और लाऊंगा sample paper की, तो उसे भी देख लेना, ठीक है। मिलते अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।